Hello everyone and welcome to the channel of KV TEACHERS GUILD. तो बच्चों, आज इस वीडियो में हम लोग क्लास फिफ्थ हिंदी का जो पार्ट है आपका ट्वेल्थ चैप्टर गुरु और चेला, उसकी एक QUIZ करने वाले हैं। इससे पहले हम लोग इस चैप्टर की रीडिंग कर चुके हैं, NCERT के क्वेश्चन आंसर्स कर चुके हैं। दोनों की अलग-अलग वीडियोज़ हैं। पहले पठन की आई थी, देन प्रश्नोत्तर NCERT के, उसके बाद हमने एक वर्कशीट भी की थी जिसमें कि हमने कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर्स किए थे अपार्ट फ्रॉम NCERT। तो उम्मीद है कि वो तीनों वीडियोज़ आप लोगों ने देख ली होगी। नाउ इट्स टाइम कि आपका एक टेस्ट ले लिया जाए कि कितनी अच्छे से चैप्टर आपने समझा है। ओके, सो QUIZ होगी, this is part one, ten questions इसमें है, there will be part two, ten questions उसमें भी होंगे। अगर बहुत जल्दी ये खत्म हो जाता है तो मैं हो सकता है कि दोनों ही क्विजेज आपकी एक वीडियो में ही कवर कर दूँ। Okay, on that note let's start now. कोई भी बच्चा अगर नया है चैनल पर या फिर आप में से किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे राइट साइड में रेड कलर से सब्सक्राइब लिखा होगा, आप उसको टैप कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। फ़ायदा ये होगा कि कोई भी वीडियो आपकी क्लास की आती है तो मैं चाहती हूँ कि मिस ना हो, होनी नहीं चाहिए, आपको पता लग जाए उसका। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, एक से दस आप नंबर लिख लीजिए, जो भी ऑप्शन सही लगे आपको ए बी सी डी में से लिखते जाइए। In the end of the video मैं आपको सारे क्वेश्चन के करेक्ट आंसर्स बता दूंगी। तो पहला क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है, एक दिन गुरु और चेला कहाँ के लिए निकले थे? कहाँ घूमने गए थे वो एक दिन? कहानी के शुरू में बाजार घूमने, भीख मांगने, घूमने या फिर नहाने। एक दिन गुरु और चेला कहाँ के लिए निकले थे? बाजार घूमने के लिए, दिस इज ऑप्शन ए, भीख मांगने के लिए ऑप्शन बी, सी घूमने के लिए या फिर डी नहाने के लिए। चलिए उत्तर आपने दे दिया होगा। In the end of the video जैसा मैंने कहा सही उत्तर आपको बता भी दिया जाएगा। अगला प्रश्न है, अंधेर नगरी की सड़कें कैसी थी? आपके ऑप्शन हैं ए चमाचम, बी टूटी फूटी, सी उबड़ खाबड़ या फिर डी गंदी। अंधेर नगरी की जो सड़कें थी, जब वो जाते हैं वहाँ पर एक नगर में घूमने के लिए जा रहे होते हैं तो वो घूमते घूमते एक नगर में पहुँचते हैं। नगर की सड़कें उनको कैसी लगी? चमाचम, टूटी फूटी, उबड़ खाबड़ या फिर गंदी। चलिए उत्तर आपने कर दिया होगा, वीडियो के एंड में आपको आंसर पता लग ही जाएगा। अगला प्रश्न है आपका, रास्ते में गुरु और चेला, चेले को कौन मिला? आपके ऑप्शन है ए धोबिन, बी ग्वालिन, सी पुजारिन, डी मालिन। धोबिन जो कि कपड़े धोती है, ग्वालिन जो कि गायों को चराती है, दूध दही बेचती है, पुजारिन जो पूजा करती है, मालिन जो, अ, गार्डनर जो गार्डन में काम करती है, फूल उगाती हैं और आपके जो बगीचे का ध्यान रखती है। तो उन्हें कौन मिला था जब वो अंधेर नगरी गए? धोबिन मिली थी, ग्वालिन, पुजारिन या फिर मालिन। चलिए उत्तर आपने कर दिया होगा। चौथा प्रश्न है आपका, एक दिन चेला क्या देखने गया? आपके ऑप्शंस हैं ए मैच देखने, बी मदारी का खेल देखने, सी हाथी देखने या फिर डी हाट जिसे आप बाजार कहते हैं, बाजार देखने। हम जानते हैं कि जो चेला है वो अंधेर नगरी में ही रह जाता है, गुरु छोड़ के चला जाता है कि नहीं, ऐसा जहाँ का अनबूझ राजा होगा, मूर्ख राजा होगा, मुझे वहाँ पर, हमें वहाँ पर नहीं रहना चाहिए। लेकिन वो नहीं मानता। फिर एक दिन वो कहीं घूमने जाता है, तो वो कहाँ जाता है? मैच देखने जाता है, मदारी का खेल देखने, हाथी या फिर हाट में।
जहाँ सभी चीज़ें आप जानते हैं एक ही रेट पर थी। चलिए उत्तर आपने कर दिया होगा। पांचवा प्रश्न है आपका, एक दिन नगरी में कौन सी घटना घटी? आपके ऑप्शन हैं ए बाघ आ गया, बी भूकंप आया, सी दीवार गिर गई या फिर डी आग लग गई। कौन सी घटना जिसका जिक्र पूरी पोयम में ही हुआ है? I think starting के दो चार, दो स्टैंजा छोड़ के आपके थर्ड से ही शुरू हो जाते हैं, वो होता है, फिर राजा जाता है, फिर किसी को फांसी लगाओ, उसको बुलाओ, उसको बुलाओ, पूरा लोग चलते रहते हैं और एंड में राजा को ही फांसी लगा दी जाती है। तो वो कौन सी घटना हुई थी जिसकी वजह से ये सब शुरू हुआ? बाघ आ गया था वहाँ पर, भूकंप आ गया था, दीवार गिर गई थी या फिर आग लग गई थी? चलिए उत्तर कर दिया होगा आपने। छठा प्रश्न है आपका, सर्वप्रथम राजा ने किसको बुलाया? सबसे पहले जो दीवार गिरी तो राजा ने किसको बुलाया था? आपके ऑप्शन है ए संतरी को, बी मंत्री को, मंत्री को, सॉरी, सी कारीगर को या फिर डी भिश्ती को। संतरी, मंत्री, मंत्री, कारीगर, भिश्ती। संतरी दरबारी को कहते हैं, मंत्री जो कि उसकी राजा के साथ जो लोग होते हैं जो उसको सलाह देते हैं, कारीगर जो कि दीवार घर बनाते हैं, मिस्त्री जिसे आप कहते हैं, भिश्ती जो कि पानी डालता है। ओके, सातवां प्रश्न है आपका, कारीगर ने दीवार गिरने का दोषी किसे बताया? जब बात कारीगर पे आई तो उसने कहा कि ये दीवार पहले कमज़ोर बनी थी, कमज़ोर किसने बनाई? तो कारीगर ने, कारीगर को बुलाया जाता है, कारीगर कहता है ये मेरी गलती नहीं है, ये उनकी गलती है। तो उसने गलती किसकी बताई? मशक वाले की। मशक बोलते हैं एक जो आपका चमड़े का थैला होता है जिसमें पानी डाला जाता है, या फिर मंत्री की, या फिर संतरी की, या फिर डी भिश्ती की। कारीगर ने दीवार गिरने का दोषी किसको बताया? पूरी चेन आपको पता होनी चाहिए, पहले कौन आया, फिर कौन, फिर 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 और आखिर में आ, किस कौन एक्चुअली में इसको फांसी देने गए जिसकी गर्दन फिट, फिट नहीं हुई, फिर किसको बुलाया और एंड में फिर क्या हुआ। ओके, आठवां प्रश्न है आपका, संतरी क्या ढूंढने निकले? आपके ऑप्शन हैं ए कुत्ते को, बी मोटी गर्दन, सी राजा को, डी मंत्री को। मंत्री को। संतरी को आखिर में कहा गया था जब कि उनकी <clears throat> गर्दन फिक्स नहीं हो रही थी कि जाओ अब तुम ढूंढ के लाओ, तो वो क्या ढूंढने के लिए निकले थे? किसी कुत्ते को ढूंढने के लिए निकले थे, किसी मोटी गर्दन वाले आदमी को, राजा को ढूंढने के लिए निकले थे या फिर मंत्री को? चलिए उत्तर कर दिया होगा आपने। नौवें प्रश्न पर आते हैं, चेले ने किसके दर्शन कराने की बात कही कि मुझे उनका दर्शन करा दो आखिर में? माता पिता के, जब उनको फांसी हो रही थी। बी ऑप्शन है भगवान के, सी राजा के या फिर डी अपने गुरुजी के, जिसने जिसने की बाद में उनकी जान भी बचाई थी। जबकि उसको फांसी हो रही थी, फांसी देने वाले आदमी की आखिरी इच्छा पूरी की जाती है, तो उसने कहा था कि मैं खुशी खुशी फांसी चढ़ जाऊंगा, मुझे पहले इनके दर्शन करा दीजिए। तो उन्होंने किसके दर्शन की बात कही थी? माता पिता के, भगवान के, राजा के या फिर गुरुजी के?
ओके, और आखिरी प्रश्न है आपका दसवां प्रश्न, अंततः फांसी पर कौन चढ़ा? आपके ऑप्शन हैं ए राजा, बी मंत्री, सी गुरुजी या फिर डी चेला। आखिर में जो एंड रिजल्ट है इसका, कौन फांसी पर चढ़ा था जिसकी वजह से सब लोग बहुत खुश भी हुए थे, राजा, मंत्री, गुरुजी या फिर चेला। ओके, आंसर कर दिया होगा आपने। नाम going to tell you all the answers, जहां पर भी आपने आंसर्स लिखे हैं क्रॉस चेक कर लीजिए। फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है C, second A, third B, fourth D, fifth C, sixth A, seventh D, eighth B, ninth D, tenth A. और क्या हुआ है कि अभी सेवन मिनट की वीडियो हुई है, तो मैं इसका सेकंड पार्ट भी अभी करा देती हूँ आपको, because दो अलग अलग वीडियोस आप करेंगे। बाकी वैसे मैंने सोचा था पार्ट टू में आपको कराऊंगी, बट पार्ट टू इसी में कर लेते हैं। All twenty questions will be in one video. Okay, तो चलिए इसका सेकंड पार्ट देख लेते हैं अभी। आपके आउट ऑफ टेन कितने मार्क्स आए आप इसमें लिख लीजिए, एंड then second part में जितने आएंगे वो लिख लीजिएगा। Out of twenty, one to ten counting लिख लीजिए आप। So this is part two. इसका पहला प्रश्न है आपका, गुरु और चेला पाठ के रचयिता कौन है? किन्होंने ये कविता, जो कवि है इनके, उनका क्या नाम है? आपके ऑप्शन है A Ramdhari Singh Dinkar, B Subhadra Kumari Chauhan, C Sohan Lal Dwivedi, D Ramji Lal Khatpatiya. A, B, C और D, which option is correct? Guru Aur Chela जो कहानी है, जो कविता है, वो किन्होंने लिखी है? रामधारी सिंह दिनकर जी ने। दिनकर जी की भी बहुत अच्छी कविताएं होती है। सुभद्रा कुमारी चौहान, सोहन लाल द्विवेदी, रामजी लाल खटपटिया। ओके, आंसर आपने कर दिया होगा। This is number one of part two. Next question is, Guru और चेला घूम रहे थे कैसे? आपके ऑप्शन हैं ए बिना कपड़ों के, बी बिना पैसों के, सी बिना जूतों के, या फिर डी नन ऑफ these, उपरोक्त में से कोई नहीं। पोयम में एक लाइन यूज हुई है, तो गुरु और चेला कैसे घूम रहे थे? बिना कपड़ों के घूम रहे थे, बिना पैसों के घूम रहे थे, बिना जूतों के, और none, none of the option is correct. Okay, third question is, Guru और चेला चलते चलते कौन सी नगरी में पहुंच गए? आपके ऑप्शन हैं ए अंधेर नगरी, बी सुहाग नगरी, सी सुंदर नगरी, डी कलंदर नगरी। गुरु और चेला एक दिन घूमने के लिए निकले और वो घूमते घूमते चलते चलते एक नगर में पहुंच गए जहां पर उन्हें एक ग्वालिन मिली। उसने नाम पूछा उनसे, तो उन्होंने क्या नाम बताया था कि ये कौन सी नगरी है? अंधेर नगरी, सुहाग नगरी, सुंदर नगरी, कलंदर नगरी। इजी क्वेश्चन है। ओके, आंसर कर दोगा। फोर्थ क्वेश्चन है, अंधेर नगरी का राजा कैसा था? आपके ऑप्शन है ए बुद्धिमान, बी चतुर, सी मूर्ख या फिर डी उपरोक्त सभी। बुद्धिमान, चतुर, मूर्ख, उपरोक्त सभी तो हो नहीं सकता। जो आदमी मूर्ख है उसको तो आप बुद्धिमान नहीं कहेंगे, तो ऑपोजिट वर्ड्स हैं, तो इसको तो आप वैसे हटा दीजिए। आप तीन ऑप्शंस में से बताइए, अंधेर नगरी का राजा बुद्धिमान था, चतुर था या फिर मूर्ख था? ए, बी और C, which option is correct?
ओके, पांचवा प्रश्न है, चेले ने बाजार में क्या देखा? आपके ऑप्शंस हैं ए, एक दिन वो घूमता घूमता बाजार गया था तो उसने क्या देखा? सभी चीज़ें टके सेर के भाव मिल रही थी। बी, किसी भी चीज़ का भाव टके सेर नहीं था, या फिर सी, सभी चीज़ों का भाव दस रुपये किलो था, या फिर डी, सभी चीज़ों का भाव एक रुपये किलो था। जब वो बाजार जाता है चेला तो वो क्या चीज़ नोट करता है? सभी चीज़ें टके सेर के भाव थी, सब किसी भी चीज़ का भाव टके सेर नहीं था, दस रुपये किलो थी सभी या एक रुपये किलो थी सभी। ए, बी, सी और D, which option is correct? Okay, छठा प्रश्न है, सुयश का क्या अर्थ है? शब्द इस्तेमाल हुआ है और बहुत सारे आपके नए शब्द इस्तेमाल हुए हैं इस पोयम में, जिनके मैं शब्दार्थ आपको करा भी चुकी हूँ जब मैंने आपको पाठ पढ़ाया था, तो उन सभी को आप कर लें, कोई भी पूछा जा सकता है। यहाँ पर आपसे पूछा सुयश का अर्थ बताइए, अपयश, प्रसिद्ध, सी सरस या फिर डी उपरोक्त में से कोई नहीं। सुयश शब्द का समानार्थी शब्द कौन सा है? अपयश, प्रसिद्ध, सरस। ओके, सातवां प्रश्न है, डगरी का तुकांत शब्द बताइए। गगरी, बी नगरी, सॉरी ए नगरी, बी गगरी, सी उपरोक्त दोनों या फिर डी नन। डगरी का तुकांत शब्द, ये तो आसान प्रश्न है, राइमिंग वर्ड्स तो आप बहुत छोटी क्लासेस से ही करते आ रहे हैं। अगला प्रश्न है, जो व्यक्ति फांसी देने का कार्य करता है उसे क्या कहते हैं? आपके ऑप्शन हैं ए संतरी, बी जल्लाद, सी औलाद, डी मंत्री। जो आदमी फांसी देता है किसी को भी, उनको क्या कहा जाता है? आपने अगर मूवी वगैरह में देखा तो काले कपड़े पहनता है बिल्कुल, उन्हें क्या कहते हैं? संतरी बोलते हैं उनको, जल्लाद बोलते हैं, औलाद या फिर मंत्री। ओके, नवा प्रश्न है, भारी बारिश से क्या हो गया? भारी बारिश हुई एक दिन अंधेर नगरी में, तो क्या हुआ उससे? दीवार गिर गई, बी राजा गीला हो गया, सी चेला फिसल गया, या डी कुछ नहीं हुआ बारिश में। जब शहर में भारी बारिश हुई तो उसके बाद क्या हुआ? दीवार गिर गई, राजा गीला हो गया, चेला फिसल गया और डी नथिंग हैपेंड। ओके, दसवां प्रश्न है, किसकी गर्दन फंदे, किसकी गर्दन फांसी के फंदे में फिट बैठ रही थी? आपके ऑप्शन हैं ए मंत्री की, बी भिश्ती की, सी चेले की या फिर डी संतरी की। किसकी गर्दन फंदे, राजा ने कहा जिसकी गर्दन फिट बैठे उसी को ही चढ़ा दो फांसी, तो फिर किसकी गर्दन आखिर में फिट बैठी? मंत्री, भिश्ती, चेला या फिर संतरी? ओके, उत्तर कर दिया होगा आपने। ये आपके टेन क्वेश्चन थे। Now I am going to tell you answers. जहां पर भी आपने आंसर्स लिखे हैं ओपन कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर है C, second B, third A, fourth C, fifth A, sixth B, seventh C, eighth B, ninth A, tenth C. Okay, तो I think दोनों ही पार्ट्स हम लोगों ने कवर कर लिए हैं, part one and part two. Ten questions उस पार्ट में थे, टेन क्वेश्चंस इस पार्ट में। आउट ऑफ ट्वेंटी आपके जितने भी मार्क्स आए कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। I think twenty on twenty आने चाहिए। तो स्टोरी इतनी इंटरेस्टिंग है और मुझे लगता है कि अगर आपने पहले वीडियोस देखी है तो डेफिनेटली आपको सारे क्वेश्चंस क्लियर होंगे ही। वर्ड मीनिंग हो चाहे वो ग्रामर के क्वेश्चन भी कोई बहुत मुश्किल नहीं थे। तो जितने भी मार्क्स हैं आपके देख लीजिए, कोई क्वेश्चन रॉन्ग है तो बैक जाके उसका आंसर जरूर देख लेना कि फिर करेक्ट आंसर क्या है। And that's all, thank you so much for watching. और रेडी रहिएगा अभी नेक्स्ट चैप्टर की QUIZ एंड जो भी आपकी रीडिंग, एक्सप्लेनेशन, वर्कशीट, QUIZ जल्दी ही अपलोड कर दी जाएगी। Okay, thanks again.